अगर आप भी रोटी खा के हो गए हैं बोर, रोज़ रोज़ रोटी सब्ज़ी तो चलिए कुछ आज नया बनाते हैं अपने किचन में। और देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो चलिए क्या क्या ज़रूरत है इसके लिए, चलते किचन में। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ अपने channel daily dose of Smita's life में। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए कुछ आज आपको अलग नाश्ता कराते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ले लिया है मैंने दो कच्चे आलू को छील के काट लिया है और साथ में थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और मिर्च, हरी मिर्च, ये आप अपने हिसाब से लीजिए, तीखा कितना खाते हैं उस हिसाब से लीजिए। और ले लिया है एक कटोरी सूजी। और इतना यमी नाश्ता बनेगा तो लास्ट में देखिएगा, बहुत ही सच में बहुत ही टेम्पटिंग बना था और खाने में तो इतना टेस्टी और साथ में हेल्दी भी है। कुछ इसमें आ, कुछ भी ख़राब चीज़ मतलब जो भी बोलिए जो शरीर को नुकसान करे वैसा कुछ नहीं है। तो चलिए आलू को मैंने पीस लिया था और अब निकाल ले रहे हैं बाउल में। एक तो बड़ा सा बाउल ले लीजिए, उसमें ले लीजिए और उसमें अब जो भी सूजी रखे हैं ना कटोरी में उसको डाल लीजिए। ना इसमें इनो बीनो की कोई ज़रूरत नहीं है, एकदम आपको अच्छा नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। और ले लिया साथ में एक कटोरी के करीब दही। हाँ, अगर आप दही नहीं डालना चाहते तब यूनो इनो का यूज करिएगा, नहीं तो दही काफ़ी मतलब हेल्थ के लिए भी ठीक है। तो मैंने दही यूज किया, उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है इसमें। और साथ में आप जितना सब्ज़ी इसमें डाल सकते हैं, तो मैंने इसमें बहुत ज़्यादा तो नहीं, धनिया पत्ता, गाजर और टमाटर डाला है, बहुत कुछ नहीं डाला मैंने। हाँ, इस जगह पे आप बीन्स वगैरह भी हो तो डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला, जो मेरे किचन में अवेलेबल था मैंने वही दिया है। और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने, अच्छे से मिक्स कर दे। और थोड़ा सा उसी कटोरी में मैंने उस जार में थोड़ा पानी डाला था जिसमें आलू पीसा था, और उसी से थोड़ा सा पानी इसमें अच्छे से डाल दिया है ताकि सूजी अच्छे से फूले, क्योंकि सूजी जो है थोड़ा सा पानी सोखती है तो उसमें पानी चाहिए अच्छा खासा। तो अब इसे रेस्ट के लिए रख देना है। मिला दिया है मैंने अच्छे से और इसे साइड कर देते हैं और चलते हैं आगे की ओर। फिर मैंने 20 मिनट इसे कम से कम रहने दिया था। उसके बाद इसमें मैंने एक तड़का लगाया, नॉर्मल तड़का जो होता है चटनी वगैरह में। तो इसमें मैंने सरसों, करी पत्ता और कुछ नहीं, सरसों तेल डाल के और करी पत्ता सरसों डाल दिया था। तो और इसे तड़का लगाने से इसका टेस्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। आप ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन तड़का लगा के एक बार ज़रूर खाइए। तड़का लगाने के बाद इतना उसका टेस्ट बढ़ जाता है ना, बता नहीं सकती, इतना टेस्टी लगता है। तो चलिए अब यहाँ पे लगभग मतलब मैंने इसे 20 मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ा था, अपना काम कर रही थी दूसरा, क्योंकि किचन में घुसने के बाद एक काम नहीं रहते, बहुत काम रहते। और अब मैं बनाना शुरू कर रही हूँ तो थोड़ा सा मैंने डाल दिया है मीठा सोडा और थोड़ा सा डानी डालिए पानी ताकि वो एक्टिवेट हो जाए। और इसमें अब ज़्यादा मिलाना नहीं है, अब इसका आगे का कार्यक्रम होगा शुरू। तो एक बार अच्छे से इतना मिक्स करिए कि सारे में इनो अच्छे सॉरी मीठा सोडा अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब ले लीजिए ग्लास, और मैंने यहाँ पे ले लिया है चार ग्लास। और इसमें अब इसको थोड़ा सा डालें, कोई भी ग्रीस करने के लिए तेल डालें, तेल घी आपको जो भी डालना, और ब्रश से अच्छे से इसे पूरे में रब कर दीजिए, और ताकि जो भी बैटर डालेंगे तो चिपके नहीं। और अच्छे से ब्रश से मैंने कर दिया है चारों गिलास में। आप ये प्रोसेस कटोरी के साथ भी कर सकते हैं, तो कटोरी में शेप अलग आएगा, गिलास में शेप अलग आएगा। सिर्फ यहाँ शेप का ही पंगा है, बाकी कोई टेस्ट में कोई अलग नहीं है। तो मैंने गिलास ही सोचा, मैं उसको गोल गोल शेप में डालना चाह रही थी, तो इसीलिए मैंने गिलास को यूज किया है। और उसके बाद क्या करें, इसमें जो है ना पूरी पूरा गिलास नहीं भरना है आपको, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, क्योंकि ये बैटर जो है ना अभी फूलेगी, जब भी इसमें स्टीम होगा तो ये फूल के ऊपर आएगी, तो कभी भी इसको पूरा ना भरे, इसको आधा से थोड़ा सा ज़्यादा रखें। और इसी तरह मैंने चारों को भर ले रही हूँ मैं। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो ज़रूर करिएगा अपने घर वालों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, फ्रेंड के साथ, ताकि वो भी ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे यमी यमी नाश्ता का लुत्फ़ उठा सके। और बनाने में कोई मेहनत नहीं है। अगर आप यहाँ चाहते हैं कि इतने गिलास गंदे ना हो तो आप एक सिंपल कोई भी नीचे प्लेट वगैरह रख के आप कोई भी बाउल में भी डाल सकते हैं, कुछ दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे मैं एक बार बीच में चेक कर रही हूँ कि हुआ है कि नहीं, तो यहाँ पे अभी नहीं पका था तो मैं इसे फिर से ढक के मैंने इसे छोड़ दिया। और वही मैं बता रही थी कि सिर्फ सेप का पंगा है और कुछ नहीं है। और अब यहाँ पे देखिए फिर से मैंने थोड़ी देर के बाद देखा तो ये हो चुके थे और अब इसे मैंने निकाल लिया। और हाँ, यहाँ पे एक बातों का रखिए ध्यान कि आप गरम-गरम निकालने की गलती कभी भी ना करें। इतना आपको तो किचन में है तो पता ही होगा कि कोई भी केक वगैरह भी देखते हैं, बेक करते हैं तो तुरंत गरम उसको डिमोल्ड नहीं करते हैं। तो उसी तरह से इसको भी अच्छे से ठंडा होने दीजिए। और देखिए कितना सुंदर सा शेप निकला है, कितना यमी लग रहा है अभी। और इसीलिए मैंने गिलास में डाला क्योंकि इसका शेप मुझे ये वाला चाहिए था, और नहीं तो आप कोई भी कटोरे वगैरह में भी इसे स्टीम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसे मैंने चारों को डिमोल्ड कर लिया है, कर रही हूँ, तीसरा कर रही हूँ। और देखिए कितने आराम से निकल जा रहा है। सिर्फ थोड़ा सा चाकू से साइड को से हटाइए और अपने आप को एक दो बार ऐसे ऊपर से प्रेशर डालिएगा। तो और जो बचा था मैंने देखिए इसमें प्लेट में ही डाल दिया था, ग्लास के ऊपर ही डाल दिया था कि अलग से कौन इसको स्टीम करे। तो देखिए इसका भी शेप अच्छा आया था, इसको भी मैंने लास्ट में क्या किया था, ट्रायंगल शेप में काट के रख दिया था। और देखिए इतना सुंदर आ रहा है ये भी। और यहाँ पे मतलब ये भी है कि आप इसको इसको एक तो इसमें आराम क्या कि कोई भी गेस्ट आपके घर आने वाले हैं तो आप पहले से इतना प्रोसेस तो आप पहले से करके रख सकते हैं और जो बाकी बचा उसको आप बिना फ्राई किए ही रख सकते हैं और आप जब खाएँ तब आप इसमें तड़का लगा लें। और देखिए कितना सुंदर सा शेप बन के तैयार है। इसीलिए मैंने ग्लास यूज़ किया था, मुझे ये शेप चाहिए था। और आप इसे आ, काट लीजिए राउंड राउंड में और इसके बाद इसमें आप एक सिंपल सा तड़का लगाइए और इसके टेस्ट को बढ़ाइए। और मैंने अब चढ़ा दिया कढ़ाई और कढ़ाई गर्म हो चुका है, मैंने डाल दिया सरसों तेल इसमें। आप इसमें डाल सकते हैं कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना सरसों ही डालूँ। और इसमें अब जब थोड़ा सा तेल को गर्म होने दीजिए और इसमें डाल दीजिए राई सरसों जो होता है, काला सरसों जो चटनी वगैरह में जो जिससे तड़का लगता है। और उसके बाद डाल दे थोड़ा सा इसमें जाएगा हल्दी पाउडर ताकि उसका कलर, और अगर आपको हल थोड़ा सा पीला कलर चाहिए तो जिस समय आप बैटर बनाते हैं ना उसी समय बैटर बनाते समय ही थोड़ा सा उसमें हल्दी एक चम्मच डाल दीजिए तो आपका पूरा बैटर ही पीला हो जाएगा, तो बाद में डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो मैंने यहाँ पे बाद में डाला है और डाल दिया करी पत्ता। और अब इस जितने भी सूजी वाले नाश्ते हैं ना उसको आप डाल दीजिए। और ये फ्राइंग पैन कढ़ाई, चौड़ा मुँह का कढ़ाई में थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है, तो आप उसे उसे एक साथ ही बहुत सारा हो जाएगा। और आप इसे फ्राई करने की गलती ना करें, जितना भी हेल्दी नाश्ता है ना फ्राई करने से बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो आप ऐसे ही इसको देखिए कितना सुंदर गोल्डन कलर आ गया है, एकदम यम्मी यम्मी दिख रहा है। मुझे तो बनाते समय ही खाने का मन कर रहा था। और एकदम सॉफ्ट बना था, बिल्कुल सॉफ्ट, इनो की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने सिर्फ 20 मिनट इसको दही में भिगो के रखा था और ऊपर से डाल दिया मैंने सफ़ेद तिल। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन बाकी चीज़ तो डालना ही डालना है। आप इसमें तिल ही को स्किप कर सकते हैं, बाकी और कुछ नहीं। तो चलिए ये नाश्ता मेरा तो तैयार हो गया है, खाने के लिए रेडी है। और कैसा लगा ज़रूर आप अपने घर में ट्राई करें और अपने घर में सभी को खिलाएं, बच्चे को खुश करें। बच्चे लोग रोटी वगैरह खाना बिल्कुल नहीं चाहते, उन्हें कुछ अलग आइटम ही चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और हेल्दी भी है, साथ-साथ हेल्दी भी है। ऐसा नहीं है कि मतलब आप इतना मेहनत कर रहे हैं तो हेल्दी नहीं है, काफ़ी हेल्दी है ये नाश्ता। तो चलिए मैं अब इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट में और मैं सर्व करने के लिए इसे सजा रही हूँ। तो देखिए मेरी सर्विंग प्लेट में जा रही है नाश्ता सूजी का, एकदम क्रिस्पी एवं सॉफ्ट एवं मतलब जो बोलिएगा क्रिस्पी है, साइड से पूरा कुरकुरा भी लग रहा था और अंदर से एकदम सॉफ्ट हाथों में मैं दबा के दिखा सकती हूँ, एकदम सॉफ्ट बना था, लेकिन थोड़ा गर्म है तो थोड़ा मुझे डर भी लग रहा है। और इधर मैं एक बैच में नहीं हुआ था तो मैं दूसरा बैच भी उसी कढ़ाई में मैंने किया था और मैंने साथ में सबको डाल दिया, ऊपर से धनिया पत्ता डाला और हरी मिर्च आप डाल दें, ऊपर से देखने में अच्छा लगता है। खाने में अगर तीखा चाहिए तो जिस समय आप तड़का लगा रहे थे उसी समय हरी मिर्च डालिए। तो मुझे तीखा नहीं चाहिए था तो मैं इस इस समय ऊपर से डाल रही हूँ, सिर्फ देखने में अच्छा लग रहा था। देखिए कितना यमी लग रहा है, कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। तो चलिए अब वो लग गई है मेरी प्लेट और आ जाइए खाने के लिए और खाइए गपा गप गपा गप नाश्ता। तो कैसा लगा? चलिए मिलते हैं, तब तक आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने आसपास सफाई का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अपने परिवारजनों का ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you.